So hello everyone, Johar study tube पर आपका अगेंस्ट welcome है। आज के इस सेशन में JSSC Clerk का Practice Set नंबर 41 देखने वाले। सो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, झारखंड के किस स्थान पर आदि मानव द्वारा निर्मित चित्र प्राप्त हुए हैं? किस स्थान पर? इस्कू स्थान पर, और यह इस्कू हजारीबाग जिले के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित आंदोलनों को क्रमानुसार सजाएं। इसमें जो छह विद्रोह के नाम दिए हुए हैं, इन विद्रोह को क्रमानुसार सजाना है ईस्वी के अनुसार। इसमें यदि हम लोग बात करें, सबसे पहले कौन सा विद्रोह हुआ था? पहाड़िया विद्रोह। पहाड़िया विद्रोह कब की घटना है? यह घटना है सत्रह सौ बहत्तर से बिरासी ईस्वी के बीच यह घटना घटी थी। दूसरे नंबर पे आ जाता है भूमिज विद्रोह। भूमिज विद्रोह अठारह सौ बत्तीस तैंतीस ईस्वी की घटना है। तीसरे नंबर पे बात करें संथाल विद्रोह, यह घटना अठारह सौ पचपन ईस्वी में घटी थी। चौथे नंबर पे यदि बात करें खरवार आंदोलन, यह घटना अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी की है। देन मुंडा विद्रोह अठारह सौ पंचानवे ईस्वी की, एट लास्ट में टाना भगत जो कि उन्नीस सौ चौदह ईस्वी की घटना है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है, छोटा नागपुर काश्तकारी कानून किस वर्ष पारित हुआ था? किस वर्ष पारित हुआ था? उन्नीस सौ आठ ईस्वी में। खरवार आंदोलन झारखंड में किस वर्ष हुआ? खरवार आंदोलन जो कि अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी की घटना है। पलामू का चेरो विद्रोह कब हुआ था? पलामू का चेरो विद्रोह की बात करें तो यह घटना कब घटी थी? अठारह सौ ईस्वी को। नेक्स्ट प्रश्न है, भगवत पुराण में झारखंड को कौन सा प्रदेश कहा गया है? तो कौन सा प्रदेश कहा गया है? कुकट प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, हापा मुनि मंदिर घाघरा का निर्माण किस नागवंशी राजा ने कराया था? किसके द्वारा कराया गया था? शिवदास करण ने। झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात बूढ़ा घाघ जलप्रपात जो कि लातेहार जिले में स्थित है, बूढ़ा घाघ नदी पर। इसकी हाइट बात करें तो इसकी ऊंचाई है साढ़े चार सौ फीट। मीटर में बात करें तो one forty three, one hundred forty three metre. ये हुंडरू जलप्रपात आप देख पा रहे होंगे तो यह झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है जो कि स्वर्णरेखा नदी पर बना है। इसकी हाइट बात करें तो मीटर में अंठानवे मीटर, फीट में बात करें तो तीन सौ इक्कीस फीट इसकी ऊंचाई है। हिरनी जलप्रपात पश्चिमी सिंहभूम में स्थित है। जोन्हा जलप्रपात जो कि राडू नदी पर बना है और यह भी रांची में स्थित है। विश्व में शेरों की गणना सबसे पहले कहाँ की गई थी? तो सबसे पहले शेरों की गणना कहाँ की गई थी? बेतला नेशनल पार्क में। बेतला नेशनल पार्क की खासियत बात करें तो यह झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जिसे उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में स्थापित किया गया था। कब? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में और बात करें यह कितना एरिया स्क्वायर में फैला हुआ है तो इसका क्षेत्रफल बात करें तो इसका क्षेत्रफल हो जाता है दो सौ इकतीस point six seven kilometre square area में यह फैला हुआ है, जो कि झारखंड के लातेहार जिले में स्थित है। झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? कितना प्रतिशत है? टू पॉइंट फोर टू प्रतिशत। जनसंख्या का प्रतिशत बात करें तो जनसंख्या के मामले में टू पॉइंट सेवन टू प्रतिशत है। और क्षेत्रफल में कौन सा स्थान आता है झारखंड भारत में? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो पंद्रहवां स्थान आता है और जनसंख्या के मामले में बात करें तो फोर्टीन्थ नंबर पे आता है। पर्णपाती वनों का राजा किस वृक्ष को कहते हैं? तो किस वृक्ष को कहते हैं? साल वृक्ष को। दलमा अभ्यारण्य किस लिए प्रसिद्ध है? दलमा अभ्यारण्य की बात करें तो यह हाथियों के लिए प्रसिद्ध है और इस अभ्यारण्य को कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। पारसनाथ की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? जो कि आपको फीट में बताना है। फीट में बात करें पारसनाथ की तो इसकी ऊंचाई है चौवालीस अस्सी, चार हज़ार चार सौ अस्सी फीट। बट मीटर में बात करें तो तेरह सौ पैंसठ, एक हज़ार तीन सौ पैंसठ मीटर मीटर में हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसको किस नदी के संगम पर स्थित है? किस नदी के संगम पर स्थित है? स्वर्णरेखा और खरकई। टेल्को को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? टाटा मोटर्स के नाम में। जिस प्रकार टेल्को को अभी वर्तमान में टाटा मोटर्स के नाम से जाना जाता है, उसी प्रकार बात करें टिस्को को वर्तमान में टाटा स्टील के नाम से जाना जाता है। निम्न में टोटम का संबंध किससे है? टोटम का संबंध जो कि गोत्र से है। मुंडा जनजाति के सर्वप्रमुख देवता कौन होते हैं? तो कौन होते हैं? सिंगा बोंगा। असुर जनजाति के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? असुर जनजाति कौन सी भाषा बोलते हैं? असुरी। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड का नवनिर्मित प्रमंडल कौन सा है? वह प्रमंडल है कोल्हान। और कोल्हान प्रमंडल के अंतर्गत तीन जिले आते हैं, कौन कौन से? पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां। झारखंड की इक्यासी सदस्यीय विधानसभा में क्रमशः कितनी सीटें अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षित है? झारखंड में बात करें टोटल विधानसभा की संख्या कितनी है? इक्यासी, जिसमें कि एससी एससी कैटेगरी के लिए कितने सीट आरक्षित किए गए हैं? नौ। और एसटी कैटेगरी जो कि अनुसूचित जनजाति कैटेगरी के लिए कितने आरक्षित किए गए हैं? अट्ठाईस। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड में अनुमंडलों की संख्या कितनी है? झारखंड में टोटल अनुमंडलों की संख्या बात करें वर्तमान में तो पैंतालीस है, बट जिस समय झारखंड राज्य का गठन हो रहा था पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में, उस समय झारखंड में टोटल अनुमंडलों की संख्या थी तैंतीस, जो कि अभी वर्तमान में बढ़कर के हो गई है फोर्टी फाइव। झारखंड क्षेत्र में लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है?
लोकसभा में कुल सदस्यों की संख्या चौदह, राज्यसभा में कुल सदस्यों की संख्या छः। और वहीं पे बात करें विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या इक्यासी। झारखंड में सर्वाधिक आबादी किस जनजाति का है? तो किस जनजाति का है? संथाल जनजाति का। दूसरे नंबर पे आती है उरांव, तीसरे नंबर पे मुंडा, चौथे नंबर पे हो। इस प्रकार का सीक्वेंस है जनसंख्या के मामले में। पहले नंबर पे संथाल, दूसरे में उरांव, तीसरे में मुंडा, चौथे में हो। संथाली भाषा किस वर्ग की भाषा है? किस वर्ग की भाषा है? मुंडा वर्ग की। नेक्स्ट प्रश्न है, संथाल किस प्रजाति समूह का है? प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड समूह का। झारखंड में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? सबसे ऊंचा जलप्रपात की बात करें बूढ़ा घाघ जलप्रपात, जो कि लातेहार जिले में स्थित है, बूढ़ा घाघ नदी पर है। फीट में बात करें इसकी ऊंचाई साढ़े चार सौ फीट, मीटर में एक सौ तैंतालीस मीटर। पहाड़ों की रानी उपनाम से कौन विख्यात है? पहाड़ों की रानी नेतरहाट को कहा जाता है। झारखंड की औद्योगिक राजधानी कौन सी है? इसे जानने से पहले हम लोग बात करें झारखंड की राजधानी रांची, उप राजधानी दुमका, सांस्कृतिक राजधानी देवघर और औद्योगिक राजधानी की बात करें तो वह है जमशेदपुर। राज्य के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? वी एस दुबे। विधानसभा में प्रथम नामांकित सदस्य कौन थे? जोसेफ गोल्डस्टीन। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड क्षेत्र में सरदारी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? सरदारी आंदोलन की घटना बात करें तो यह प्रारंभ हुई थी अठारह सौ अंठावन ईस्वी में और कब तक चला था? अठारह सौ पंचानवे ईस्वी तक। निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति झारखंड क्षेत्र में नमक सत्याग्रह से जुड़ा हुआ नहीं था? तो कौन जुड़ा हुआ नहीं था? विवेक महतो। छोटा नागपुर उन्नति समाज का गठन किस वर्ष किया गया था? छोटा नागपुर उन्नति समाज की बात करें तो इसे 1915 में गठित किया गया था।